मैं सभी का स्वागत करता हूं physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। आज हम लोग rotational dynamics का थर्ड नंबर का लेक्चर देख रहे हैं। एक्चुअल में चैप्टर आज स्टार्ट हो चुका है, ये कंसिडर करने में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसके पहले दो वीडियो में मैंने बेसिक नॉलेज प्रोवाइड किया और ये वीडियो दो हज़ार बाईस के स्टूडेंट के लिए मैं प्रोवाइड कर रहा हूं। आपको अगर लगता है कि पूरे लेक्चर्स कहां मिलेंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने पूरे लेक्चर्स अपलोड करके रखे थे। दो हज़ार इक्कीस सेम syllabus है, सेम वीडियोस है, ओनली इसमें थोड़ा सा डिटेल देने की कोशिश करूंगा ताकि सभी बच्चों को मोटिवेशन मिले। दूसरी एक गुजारिश करना चाहता हूं स्टूडेंट को कि मुझे कॉल मत करो। हर स्टूडेंट कॉल कर रहा है। आज संडे, आपको बता दूं बच्चों, ये मैं वीडियो दो बजे स्टार्ट कर पा रहा हूं, मॉर्निंग से कंटिन्यू कॉल, सर मैं पढ़ाई कैसे करूं, सर ये कैसे करूं, वो कैसे। अगर आप चाहते हो आपको वीडियो मिलना चाहिए तो प्लीज कॉल मत करिए, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं। नहीं तो फिर व्हाट्सएप पे सर मेरा कॉल नहीं उठा रहे, अब ऐसे कैसे हो, अब बैड आदमी हो, अरे यार ये कोई लैंग्वेज होगी। अरे मुझे बताओ, अगर आपके लिए कंटेंट प्रोवाइड करना है तो मुझे वीडियो बनाना पड़ेंगे ना, कॉल नहीं उठा सकता, नहीं तो मुझे बंद करना पड़ेगा उस कॉन्टैक्ट नंबर को। तो ऐसा मत करो, मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं सभी बच्चों को, आप लोगों को मैक्सिमम कंटेंट प्रोवाइड करूंगा, बेस्ट क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करने वाले हम लोग। तो क्योंकि दो हज़ार बाईस के लिए कोई काम करने के लिए तैयार ही नहीं है, ठीक है। तो चलो आज हम rotational dynamics में सेंट्रीपिटल एंड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ये बोर्ड और M H T C T दो हज़ार बाईस के लिए काम आने वाले कंटेंट को प्रोवाइड कर रहा हूं। इसके बाद में और भी होने वाला सेंट्रीपिटल सेंट्रीफ्यूगल होने के बाद भी और भी मौत का कुआं, हाँ सर मौत का कुआं, बहुत मजा आने वाला है आज के लेक्चर में। तो चलो सबसे पहले centripetal force क्या होता है इसके बारे में डिस्कस करते हैं। centripetal force क्या होती है, ठीक है। हम लोग देखने जा रहे हैं, हम लोग सर्कुलर मोशन के कंटेंट पढ़ रहे हैं। ये पार्टिकल हो रहा है मूव, और ये पार्टिकल मूव हो रहा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ऐसे। तो मैंने आपको बताई थी कि ये जो टेंजेंशियल वेलोसिटी होती है, है ना, यहां पे पार्टिकल मूव हो रहा है, ये टेंजेंशियल यहां पे, तो ये टेंजेंशियल वेलोसिटी होगी, ये यहां पे ये टेंजेंशियल वेलोसिटी होगी, यहां पे ये टेंजेंशियल वेलोसिटी होगी इस पार्ट। ये मुझे एक क्वेश्चन है आपके लिए, ये टेंजेंशियल वेलोसिटी जो है, ठीक है, ये क्यों है? ओके, सबसे पहले यहां पे मेरा ये क्वेश्चन से सर्कुलर मोशन में दो टाइप देखे, uniform non uniform circular motion. अगर ये वेलोसिटी कंसीडर कर रहे कि हम लोगों ने यहां पे ये पार्टिकल जो मूव हो रहा है इसकी स्पीड देखो, वेलोसिटी स्पीड दो वर्ड अलग है, तो स्पीड कांस्टेंट है। समझो कंसीडर कर रहा हूं कि स्पीड कांस्टेंट ही इस पार्टिकल की, एक मान रहा हूं कि इसकी स्पीड जो भी होगी इसकी स्पीड कांस्टेंट है। ओके, तो स्पीड कांस्टेंट है तो वेलोसिटी कांस्टेंट होगी क्या?
सवाल है वेलोसिटी कांस्टेंट होगी क्या? तो आपका कोई भी मोशन हो, uniform circular motion, non uniform जो भी है, समझो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन मान रहे हम लोग, तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन रहा तो स्टूडेंट वेलोसिटी हमेशा क्या होती है, चेंज होती है। सर क्यों चेंज होती है? क्योंकि स्टूडेंट इसका क्या होता है, डायरेक्शन चेंज होता है, और डायरेक्शन चेंज हो तो इसकी वेलोसिटी चेंज होगी। मैं स्पीड की बात नहीं कर रहा, स्पीड कांस्टेंट इस पे कंसीडर कर रहे हैं कि इस सर्कुलर मोशन में स्पीड कैसी है, कांस्टेंट है, लेकिन वेलोसिटी कांस्टेंट है क्या? नहीं है। वेलोसिटी क्यों कांस्टेंट नहीं है? तो बच्चों इसका डायरेक्शन कंटिन्यूस चेंज हो रहा है। देखो यहां पार्टिकल, ये डायरेक्शन, और वेलोसिटी किसको कहते हैं, magnitude as well as a direction. मतलब जिसका मैग्नीट्यूड तो नहीं चेंज हो रहा है, स्पीड चेंज नहीं, मतलब मैग्नीट्यूड, मतलब हर समय पे पांच मीटर प्रति सेकंड, पांच मीटर प्रति सेकंड, पांच मीटर प्रति सेकंड, पांच मीटर प्रति सेकंड, पांच, मतलब मैग्नीट्यूड सेम है, लेकिन उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, और इस डायरेक्शन चेंज होने से हमारी वेलोसिटी चेंज हो रही है। अब आ गया मुद्दा, वेलोसिटी क्यों चेंज हो रही है, डायरेक्शन क्यों चेंज हो रहा है, क्या रीजन है? क्योंकि बच्चों अभी तक हम लोगों ने देखो डायनामिक्स में काइनेमेटिक्स देखा, काइनेमेटिक्स में हम लोग पढ़ते हैं कि डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, इसका टाइम क्या, सब कुछ। हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं, है ना, काइनेमेटिक्स, यहां पे काइनेटिक्स पढ़ने वाले, क्या पढ़ने वाले? काइनेटिक्स। आज काइनेटिक में कॉज देखते, रीजन देखते, कारण देखते, क्यों हो रहा है, बात समझे ना। इसमें हम लोग कारण नहीं देखते हैं काइनेटिक्स, काइनेमेटिक्स में, काइनेटिक्स में कारण देखना पड़ता है, क्या रीजन है, किसके कारण हो रहा है, क्यों हो रहा है, यह सोचने में मजबूर करता है। तो चलो, तो ये डायरेक्शन क्यों चेंज कर रहा है, क्या रीजन इसका डायरेक्शन चेंज करने का? तो डायरेक्शन चेंज करने का एक यहां पे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन या रेडियल एक्सेलरेशन कहते हैं। मुझे बताओ, ये फोर्स अंदर है, ये फोर्स अंदर खींच रही, नहीं तो ये सीधा जाता था ना पार्टिकल को। अगर मैं यहां पे कोई अंदर फोर्स नहीं लगाता तो पार्टिकल सीधा ऊपर जाता, ऊपर। लेकिन मैंने क्या बोला, भाई तुझे अंदर आना है, तो जैसे अंदर आना है तो क्या करेगा, ये अपनी पाथ को कर्व पाथ कर रहा है, कर्व पाथ बोलूंगा मैं इसको। यहां पे आ गया, यहां से यहां जाना चाहता था, मैंने बोला भाई मैंने तेरे को बांध के रखा है, खींच के रखा है, कोई रस्सी से बांध के रखा है, ऐसे कंसीडर करो। तो यहां पे भी आएगा, तो यहां पे ये कर्व पाथ क्यों कर रहा है, क्योंकि ये फोर्स जो है या एक्सेलरेशन जो है ये अंदर कोई खींचने वाला है, इसके कारण उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है। मतलब स्टूडेंट यहां पे आप लोग कह सकते हो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हो रहा है। मतलब एक बात हंड्रेड परसेंट लिख के लेनी है। आपका यूसीएम हो या नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो, अगर पार्टिकल सर्कुलर मोशन में मूव हो, अगर पार्टिकल सर्कुलर मोशन में घूमता हो तो वो एक्सेलरेटेड मोशन में रहता है, एक्सेलरेटेड मोशन होता ही होता है। या इसको आप लोग और एक नाम दे सकते हैं, रेडियल एक्सेलरेशन। तो कोई भी पार्टिकल अगर गोल घूमता हो तो उसके पास एक्सेलरेशन होता है, भले उसकी स्पीड कांस्टेंट हो तो भी। क्यों? ये डायरेक्शन के कारण यहां पे एक्सेलरेशन हो रहा है, डायरेक्शन चेंज होने के कारण। बात समझ में आ रही है सर? क्यों बता रही है? अब मुझे बताओ, ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के फार्मूले v square by are लिखा था, r omega square, v omega already देखा है। सर क्यों बता रहे? हम लोगों को सेंट्रीपिटल फोर्स पढ़ना है। क्या पढ़ना है? Centripetal force. अब जो ये एक्सेलरेशन हो रहा है इसका कॉज ढूंढना पड़ेगा मुझे। हाँ सर, आज काइनेटिक्स पढ़ा रहे आप, काइनेमेटिक्स तो पढ़ा दिया, काइनेटिक्स पढ़ा रहे, मतलब मैं ये बोलने जा रहा हूं आज आप लोगों को कि यहां पे ये जो पार्टिकल है, यहां पे ये जो पार्टिकल था हमारा, ये पार्टिकल को वेलोसिटी मिल रही है, इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, क्यों? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होने के कारण। तो ये एक्सेलरेशन जो हो रहा है, अगर स्पीड अप हो तो ये आप लोग टेंजेंशियल एक्सेलरेशन लिखते हो, ठीक है ना, ये जो एक्सेलरेशन है ये टुवर्ड the है, रेडियल एक्सेलरेशन है। तो ऐसी कोई यहां पे एक फोर्स होगी, फोर्स के कारण एक्सेलरेशन होता होगा। अरे मेरी गड्डी है, टू व्हीलर गड्डी है, स्कूटी चलाता हूं, गड्डी चलाता हूं, कुछ भी, तो आप लोग अपने गड्डी की स्पीड बढ़ाते हो, कम करते हो, तो गड्डी को क्या होता है? एक्सेलरेटेड। क्या करते हैं हम लोग? फोर्स लगाते हैं, जूम बढ़ाते, जूम कम करते बच्चों। मतलब यहां पे ये किसके कारण तैयार हुआ है? तो फोर्स के कारण। देखो कॉज, इसका कॉज ढूंढना है। तो आपके पास आपको पता होगा कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन इस फोर्स के कारण हो रहा है, सही है। और इक्वल टू इसलिए लिखा कि इन दोनों का डायरेक्शन, सेंट्रीपिटल का डायरेक्शन जिस डायरेक्शन में हो उसी डायरेक्शन में हमारा फोर्स होगा, centripetal force. अरे भाई इक्वल टू लिखा है ना मैंने, मतलब इसका जो डायरेक्शन होगा, किसका? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का जो डायरेक्शन होगा वो फोर्स का डायरेक्शन होगा। मतलब जो डायरेक्शन सेंट्रीपिटल या रेडियल एक्सेलरेशन का था वही सेंट्रीपिटल फोर्स का भी है। अच्छी बात है ना, समझे? तो F is equal to हम लोग यहां पे मैग्नीट्यूड के फॉर्म में लिख रहे हैं एम, बस ए की वैल्यू पुटअप करनी है, we square by are, दूसरा बनेगा एम आर ओमेगा स्क्वायर। देखो एम एम डालना है बस, यहां पे एम we omega. तो ये हम लोगों को सेंट्रीपिटल फोर्स के फार्मूलेज मिले।
समझे? सेंट्रीपिटल फार्मूले मिले सेंट्रीपिटल फोर्स के। चलो कोई टेंशन नहीं है, हमको और भी बेसिक लेना है, ठीक है। एक बात बताता हूं, इसका वेक्टर फॉर्म लिखना है तो minus m v square by r, या एफ is equal to लिख सकता हूं माइनस एम आर, है ना, ओमेगा स्क्वायर। सर ये माइनस साइन क्यों वेक्टर फॉर्म में लगाई थी, क्या रीजन है? यहां पे जो फोर्स है मेरी, यहां से यहां पे अच्छी समझ में आएगा, ये जो फोर्स है और ये जो रेडियस वेक्टर है, कौन है? क्योंकि पहले रेडियस था, अब रेडियस वेक्टर बना दिया मैंने उसको डायरेक्शन देके। इस रेडियस वेक्टर का और फोर्स का, फोर्स कौन सा? सेंट्रीपिटल फोर्स का डायरेक्शन अपोजिट है। कैसे सर समझा दो। देखो कोई भी पार्टिकल मूव हो रहा है, रेडियस का डायरेक्शन सेंटर से अवे होता है, centre of the circle to the position of a particle होती है। किसका डायरेक्शन ये? रेडियस का। हम लोग किसका डायरेक्शन इसको चेकआउट कर रहे हैं? सेंट्रीपिटल। देखो सेंट्रीपिटल फोर्स का ये डायरेक्शन है, तो ये अपोजिट डायरेक्शन होने के कारण वेक्टर फॉर्म में सेंट्रीपिटल फोर्स के समय माइनस साइन लगाते हैं। कब? जब हम लोग वेक्टर फॉर्म की बात करेंगे तब। Got it? कोई टेंशन है? ये बात समझ में आ रही है? चलो सर, क्या सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो सेंट्रीपिटल फोर्स रियल फोर्स है क्या? रियल तो फोर्स बोल सकते, लेकिन ये सेंट्रीपिटल फोर्स खुद कोई फोर्स नहीं है, किसी के कारण फोर्स तैयार हो चुकी है। क्या बोलना सर आपने? किसी के कारण तैयार हो चुकी है। कंसीडर सर, देखो मेरे पास एक चार्जर है, चार्जर को घुमा रहा हूं ऐसे, ये दिख रहा है आपको, चार्जर गोल घूम रहा है, तो इसका जो फोर्स होगा इस मशीन का, ये फोर्स का डायरेक्शन मेरे तरफ है, टुवर्ड the centre है, ठीक है ना, इसलिए घूम पा रहा है, नहीं तो ये तो टूट के बाहर चले जाता। मतलब यहां पे जो पार्टिकल मूव हो रहा है कैसे, सर्कुलर मोशन में, तो उसका पार्टिकल का जो था, ये ये मेरा चार्जर है, इस है ना कॉर्ड के कारण फोर्स अंदर लग रहा है, ठीक है, समझे? तो इसको कहते हैं टेंशन ऑफ the string. किस कारण हो रहा है ये? टेंशन ऑफ the string के कारण हो रहा है। मतलब ये टेंशन सेंट्रीपिटल फोर्स को, मतलब ये ऑलरेडी कोई फोर्स है, उस फोर्स को नाम दिया, रिजल्टेंट फोर्स को नाम दिया गया है सेंट्रीपिटल फोर्स। मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स कोई फोर्स नहीं है, किसी के कारण तैयार हुए वाला फोर्स है, किसी के कारण तैयार हुए वाला फोर्स है। बात समझ में आ रही है? मैक्सिमम हमारे टेंशन से ही मिलता है, क्योंकि हम लोग जो भी चीज गोल घूमते हैं। हाँ, हो सकता है दूसरा electrostatic फोर्स हो सकता है। और देखो न्यूक्लियस है पॉजिटिव, ये इलेक्ट्रॉन मूव हो रहा है, तो इलेक्ट्रॉन मूव होता है तो ये सेंटर की तरफ फोर्स होता है, तो यहां पे होता है electrostatic फोर्स के कारण यहां पे सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड हुआ है। मतलब रियल में फोर्स कौन सा है? Electrostatic force. Coulomb's law पढ़ा होगा आपने, इसके कारण सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड हुआ है। बात समझ में आ रही है? मतलब टेंशन के कारण, electrostatic फोर्स के कारण यह सेंट्रीपिटल फोर्स तैयार हो रहा है। ये कोई फोर्स नहीं है, ओल्ड फोर्स को ही न्यू नाम दिया है। देखो हम लोग करते हैं ना कभी कभी, है ना, कोई घर होता है, पुराना घर है, उसको थोड़ा सा कलरिंग गिलरिंग देके थोड़ा सा अच्छा तरह से बनाते हैं और घर को ऊपर से नाम देते हैं। वैसा पुराना ही घर है, उसको नया नाम दिया है सेंट्रीपिटल फोर्स। बात समझे? दूसरी बात, यहां पे आप लोग कहां से देख रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंस है। कहां से देख रहे हैं मतलब सर नहीं समझे, समझा देता हूं। मतलब एक बात करता हूं, कोनिकल पेंडुलम जो पढ़ना है उसकी बात करता हूं। ये कोनिकल पेंडुलम बोलते हैं इसको, ठीक है बच्चों लोग। ये गोल घूम रहा है, यहां पे ये बॉब है हमारा, ठीक है, ये बॉब है और ये बॉल गोल घूम रहा है, गोल घूम रहा है, ठीक है। यहां पे थीटा एंगल तैयार हो रहा है। एक बंदा यहां से देख रहा है और ये बंदा और सरफेस पे है, ठीक है। उसकी जो आ, ये वेलोसिटी जो है वो जीरो है, एंगुलर वेलोसिटी अर्थ घूम रही है, लेकिन हम लोग करीब करीब जीरो ही मानते हैं, इसकी वेलोसिटी जीरो है करीब मानते हैं, ठीक है है ऐसे हम लोग तो रेस्ट ही समझते हैं ना अर्थ पे है तो, क्योंकि हम लोग बहुत छोटी चीज है। अरे भैया इस पे अगर छोटी सी मूंगी यहां पे खड़ी हो, उसने सर पे देखा तो उसको बहुत बड़ा लगेगा। वैसे हम लोग अर्थ पे है भैया, ठीक है ना, तो बहुत तो ये मालूम नहीं होता कि ये चीज घूम रही कुछ, तो चलो रेस्ट पे है, तो ये हम लोगों को दिखेगा यहां से यार गोल घूम रहा है, मतलब ये सेंटर की तरफ कोई फोर्स होगा हम लोग मानते, क्योंकि कोई चीज गोल घूम रही तो सेंटर की तरफ फोर्स हो तो ही घूम सकती है। तो यहां पे सेंट्रीपिटल फोर्स ही मानेंगे। क्यों मान रहे? क्योंकि भैया ये है ना इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस है। इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस मतलब जहां न्यूटन के लॉ लागू होते हैं, मतलब यहां पे हमारी जो भी एक्सेलरेशन जो है वो जीरो है, समझे? एक्सेलरेशन जो है वो जीरो मानते हैं हम लोग, क्योंकि ये हम लोग रेस्ट पे है, यूनिफॉर्म मोशन पे है ऐसे मानो या रेस्ट पे मानो, तो एक्सेलरेशन जीरो है, तभी हम लोग ये सेंट्रीपिटल फोर्स पढ़ पाएंगे भैया, नहीं तो यही फोर्स हम लोगों को अलग फोर्स दिखाएगा। ये हम लोग पढ़ने वाले हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में। मतलब हम लोग लाइन लिख सकते हैं इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में, it is a real force, ये रियल फोर्स है बोल सकते हैं। दूसरी बात, it is a इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस मान सकते हैं, ठीक है। तीसरी लाइन ये it causes the circular motion बोल सकते हैं, it causes the circular motion, और ये toward the centre of the circle along the radius, इसकी डिफाइन लिख सकते हैं कैसे, टुवर्ड the toward the है ना centre of the circle along the radius. बात समझ में आ रही है? Toward the centre, the force acting on a particle है ना, टुवर्ड, देखो लगाना कैसे, force acting on a particle है ना, performing uniform circular motion toward the centre, कहां, सेंटर की तरफ जो फोर्स है है ना, along the radius is called the centripetal force बोल सकते हैं। मेरे ख्याल से बहुत ही बढ़िया तरीके से बताने की कोशिश की है मैंने, मुझे लगता है यार इससे और भी ज्यादा समझाओ तो आपके ऊपर चला जाएगा। तो सेंट्रिपिटल फोर्स फार्मूले क्या क्या है मैंने बता दिया आपको, m v square by r और ओमेगा स्क्वायर एम है ना, एम we omega. इसके example electron revolve around the nucleus, earth revolve around the है ना सन, ये एग्जांपल दे सकते हो, और भी जो भी एग्जांपल अच्छे लगते हैं वो डाल सकते हो। बात क्लियर होगी। ये था आपका सेंट्रिपिटल फोर्स। ये कोई फोर्स है क्या? नहीं, ये किसी के कारण तैयार वाली फोर्स है, ये बात को समझो, किसी के कारण। तो चलो आगे बढ़ते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होती है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की। देखो सेंट्रीपिटल हो गया, अभी सेंट्रीफ्यूगल के लिए बात करते हैं। बहुत इजी और सिंपल है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ठीक है। मतलब ये दोनों भी फोर्स जो है सेंटर के रिलेटेड है, क्या है, सेंटर से रिलेटेड है, ठीक है, ओके। इसलिए सेंट्री नाम ही सेंट्री, नाम ही सेंट्री, सेंट्री मतलब सेंटर। चलो बात करते हैं, जैसे कि यहां पे आप लोग मेले में जाते होंगे तो वहां पे झूले खेलते हैं, खेलते हैं ना आप लोग, ओके। या दूसरा एग्जांपल पकड़ते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, मेरे पास जो चार्जर है, चार्जर का एग्जांपल अच्छा लगता है बच्चों को अभी, है ना। समझो ये चार्जर है, चार्जर को मैं गोल घुमा रहा हूं ऐसे ऐसे ऐसे, देखो ये घुमा रहा हूं ऐसे, ठीक है। तो इसको घुमा रहा हूं तो एक बात है कि यहां पे मैंने इसको पकड़ा था ऐसे हाथ में, ठीक है, यहां पे, और ये मेरा चार्जर है, और इस चार्जर को गोल घुमा रहा हूं ऐसे। आप देखो सेम एग्जांपल दे रहा हूं, कुछ अलग एग्जांपल नहीं है। अब इसके पहले क्या क्या था, मैंने यहां से देखा था अर्थ पे खड़ा होके, तब मैंने कंसिडर किया था कि यार ये कोई पार्टिकल है और ये गोल गोल घूम रहा है, तो यहां पे centripetal force है और ये टेंशन के कारण तैयार हो रहा है, ये मान लिया था। अब मैं यहां पे ना खड़े रहते हुए मैं यहां पे जा रहा हूं और यहां पे खड़ा हूं। समझो मैंने यहां पे मेरी आंखें बंद कर दी, आंखें बंद हो या खुली, है ना, चलो गाना नहीं बोलूंगा मैं यहां पे, तो खड़ा हूं मैं यहां पे, और यहां पे खड़ा होने के बाद मैंने मेरी आंखें बंद कर दी, तो मुझे फीलिंग हो रही है मैं रेस्ट में हूं, ना मैं इधर जा रहा हूं ना इधर जा रहा हूं। ऐसा क्यों होता होगा? क्योंकि अंदर वाला जितना फोर्स हो उतना ही बाहर वाला फोर्स इक्वल हो, इसलिए मुझे कोई फील ही नहीं हो रहा है कि मैं, जैसे कि मैं अर्थ पे हूं, अर्थ मूव हो रही है, हो रही है कि नहीं, लेकिन जो फोर्स है बैलेंसिंग है, रिजल्टेंट फोर्स बैलेंसिंग है, इधर वाला इधर वाला सेम फोर्स है, तो मेरे ऊपर जो फोर्स लगेगा वो रिजल्टेंट जीरो होगा, रिजल्ट फोर्स जीरो है मेरे पास। बात समझे ना? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पे बैठने वाला हूं, ठीक है। अब मैंने जैसे ही मैंने आंखें खोल दिए और यहां पे इक्वल फोर्सेस में अनबैलेंस फोर्स है, अनबैलेंस फोर्स मतलब centripetal force से ये फोर्स ज्यादा लग रही है, ये कौन सी है? अवे जाने वाली, और अवे जाने वाली फोर्स को बता दूं मैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहा जाता है। कैसे बोलते हैं बताऊंगा। अवे फ्रॉम जा रहा हूं मतलब ये फोर्स ज्यादा है, तो मैं इस रस्सी को पकड़ लूं ऐसे और मैं बोलूंगा बचाओ बचाओ, चिल्लाऊंगा जोर जोर से। क्यों चिल्लाऊंगा? मुझे डर लग रहा है कहीं ना गिर ना जाऊं मैं, कहीं ना मैं फॉल हो जाऊं, ये फीलिंग आती है मेरे अंदर। अच्छी बात है सर, ये क्या हो रहा है बता दूं, एक बता दूं कि यहां पे सबसे मेन ये जो ऑब्जर्वर था यहां से उठ के यहां आ गया और ये आ गया है एक्सेलरेटेड। पहले था एक्सेलरेशन जीरो, इसको इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस कह देते हैं। अब एक्सेलरेटेड मोशन में आ रहा है मतलब न्यूटन्स लॉ फॉलो होने वाले नहीं है, समझ लो। तो ये एक्सेलरेटेड मोशन में आना उसको कहते हैं non inertial frame of reference. सही है। अब ये कंडीशन आ गई non inertial frame of reference में, कोई टेंशन नहीं, एक्सेलरेटेड मोशन में आ रहा है, non inertial frame of reference है, समझे, कोई टेंशन है। ये है non inertial frame of reference में आ गया। जब नॉन और non inertial frame of reference मतलब यहां पे हमारा जो एक्सेलरेशन है वो not equal to zero है, मतलब न्यूटन के लॉ को फॉलो नहीं करता ये।
देखो N L M, Newton's law of motion कहते हैं ना, एन एल एम, ये जो है ना, ये एन एल एम के कारण ही तो तैयार हो चुका है। मैंने इलेवेंथ में पढ़ा है आप लोगों को क्या रीजन है। मतलब इस बंदे को अब एक्सेलरेटेड मोशन में लाया था, पहले कैसे लाया था, मैं बाहर था, बाहर खड़ा था तो इसका a is equal to zero था, अब a is equal to not zero. मतलब देखो मैं कहां खड़ा हूं इसके ऊपर डिपेंड होता है inertial non inertial frame of reference. हाँ, इन बातों को समझना बहुत जरूरी है। तो इस बंदे को लगेगा यार एक्सेलरेटेड मोशन में गिर रहा हूं, मैं कहीं ना कहीं इधर जाऊंगा, अवे फ्रॉम the जा रहा हूं, कहां जा रहा हूं, अवे फ्रॉम जा रहा हूं। इस बातों को समझना है। इसी को हम लोग ये जो है इधर लगने वाला जो फोर्स है इसी को कहेंगे हम लोग सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं, जो अवे जाता है, जो अवे जाता है इसी को सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहते हैं। लिख देता हूं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है यहाँ पे, सही है। एक्सेलरेटेड मोशन के कारण non inertial frame of reference हो रहा है, a is equal to not equal to zero है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इसी को कहते हैं। ये बात को आपको समझना है। और इसको एक फोर्स कहते हैं, क्या देखो अपने नाम सुना होगा सूडो फोर्स, मतलब ये not real force कहते हैं इसको, ये रियल फोर्स नहीं है, not real force, pseudo force है ये, इसी को क्या कहते हैं, सूडो फोर्स। अब मुझे बताओ सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन ये है, इसका डायरेक्शन इसके अपोजिट, इसका मतलब सेंट्रीफ्यूगल का डायरेक्शन ये है, इसका डायरेक्शन ये है। और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के फार्मूला है r omega square v square by r और we omega, ये ऑलरेडी हम लोगों ने देखा है। मतलब यहां पे मैं फोर्स is equal to जो रिजल्टेंट फोर्स है, ये फोर्स कौन सा है यहां पे लिख सकते हैं आप लोग, इसका जो रिजल्टेंट फोर्स जो है इसकी बात कर रहा हूं, जो अवे के तरफ है, ये मैं लिख सकता हूं माइनस एम ए। देखो F is equal to Newton's law तो पता है, लेकिन मैंने ऐसा क्यों लिखा है सर, माइनस क्यों लिखा है, क्योंकि स्टूडेंट ये फोर्स और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का जो डायरेक्शन है वो अपोजिट। देखो एक फोर्स इधर है, एक फोर्स इधर है। अब इधर वाला रिजल्टेंट जो फोर्स है भैया वो ज्यादा लग रहा है इधर, इधर बाहर वाला देखो, इसीलिए मैंने ये साइंस लिखा है यहां पे। कोई टेंशन है, समझ में आ रहा है? या आप लोग लिख सकते हैं एफ is equal to यहां पे minus m r omega square, ये आप लोगों को फार्मूला मिल रहा है। अगर किसी को वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो ये माइनस साइन नहीं होगी यहां पे, यहां पे होगी F is equal to vector form में m r है ना, ओमेगा स्क्वायर। अब बोलेंगे सर देखो ये है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की डायरेक्शन वेक्टर फॉर्म में पॉजिटिव आएगी, क्यों? क्योंकि आर का डायरेक्शन ये है, ये आर का डायरेक्शन है, ये देखो ये तो सेंट्रीफ्यूगल, ये आर का, और ये सेंट्रीपिटल फोर्स का भी डायरेक्शन जो है वो सेम है, इसलिए पॉजिटिव साइंस होगी। हाँ बच्चों, सेंट्रीपिटल फोर्स में, ठीक है, सेंट्रीपिटल फोर्स में हम लोगों को minus m r omega square ऐसा लिखा था वेक्टर फॉर्म में, इसका वेक्टर फॉर्म प्लस में। फिर ये माइनस साइन किसकी है सर? ये साइन है बच्चों सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की, और जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का जो डायरेक्शन है इनकी डायरेक्शन का बारे में बता रहा हूं। देखो हाँ, बहुत बड़ी गलती होती है मैग्नीट्यूड फॉर्म में centrifugal force and centripetal force sign opposite है और वेक्टर फॉर्म में अपोजिट है। कैसे अपोजिट है? I will repeat कर रहा हूं, इसमें बहुत सारे बच्चे गफला करने के चांसेस हो सकते हैं, इसलिए देखो centripetal force, centripetal force P, देखो सी पी एफ, इसका जो डायरेक्शन होगा एम आर ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का minus m r omega square, ये है आपका मैग्नीट्यूड के फॉर्म में और वेक्टर फॉर्म में यहां लिखे। देखो सेंट्रीपिटल फोर्स पॉजिटिव साइंस है, ये इसकी निगेटिव साइंस है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के। वेक्टर फॉर्म में उल्टा है, समझे ना, उल्टा है। देखो यहां का इसका माइनस लिखा है, ये माइनस है, इधर प्लस लिखा है, वेक्टर फॉर्म की बात कर रहा हूं। चलो हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं क्या कि जो साइन आपकी बुक्स में जो इस्तेमाल की है कि यहां पे m omega square r plus, है ना, प्लस यहां पे real forces is equal to zero. हाँ करेक्ट लिख सकते हो उसको, अगर ऐड करो तो रिजल्टेंट फोर्स यहां पे जीरो मिलेगा इसके ऊपर यहां पे, है ना, अगर उसने, ठीक है ना, ये मिल सकता है। तो ये थे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ये सूडो फोर्स है, ये इमेजिन कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। दूसरी बात, ये non inertial frame of reference है। जब कोई चीज एक्सेलरेटेड मोशन में आए तब हम लोगों को सेंट्रीफ्यूगल फोर्स समझ में आता है। अगर आप लोग यहां पे खड़े हो तो आप बोलेंगे सेंट्रीपिटल फोर्स है, लेकिन खुद जाके बैठो इस पार्टिकल पे तो फील आता है कि मुझे कोई बाहर खींच रहा है। इसलिए इसकी डिफाइन भी लिख सकता हूं मैं यहां पे, क्या है ना, the force acting on a particle, ऐसे लिख सकता हूं, the force acting on the particle, है ना, performing uniform circular, performing U C M, है ना, U C M directed away, directed away from the center of the circle along the radius, ठीक है, along the radius is called as the centrifugal force। बात समझ में आ रही? ये है आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। और भी मौत का कुआं, बाकी हॉरिजॉन्टल स्पीड, व्हीकल स्पीड क्या है वो देखेंगे, लेकिन पहले इसको नोट डाउन करें। सिंपल है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाने का आपको। आपको एप्लीकेशन देखना है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, यूसीएम है, यूसीएम क्या एप्लीकेशन है। इसमें हम लोगों को पहले vehicle along horizontal circular track है, मतलब एक्चुअली ये सर्कुलर ट्रैक है लेकिन हॉरिजॉन्टल। दो देखो ट्रैक जब भी हम लोग ऐसे टर्न लेते हैं ना ऐसे, तो दो होते हैं, एक तो बैंक रोड थोड़ा ऐसा होता है और एक सीधा सीधा ऐसे ही टर्न ले सकते हैं ऐसे, मतलब कोई ऊपर लेवल नीचे लेवल नहीं होती है, समझे ना, एकदम ऐसे सेम लेवल ऐसे जाके ऐसे टर्न ले सकते हैं। एक सर्कुलर ट्रैक होता है। जो दूसरा है जो कि ऐसे होता है ऐसे, ठीक है, ऐसे होता है। तो ये जो सर्कुलर ट्रैक है हमारा ये हॉरिजॉन्टल है, इसलिए इसकी डायग्राम थोड़ी सी अलग तरीके से आपको दी गई है। कैसे बात करते हैं, देखो ये हॉरिजॉन्टल इसलिए निकाला, इसका सेंटर है समझो यहां पे इस रोड का, ये ऐसे टर्न ले रहा है, ऐसे टर्न ले रहा है, ऐसे बात करते हैं, ठीक है। व्हीकल है मेरा यहां पे, ये व्हीकल है जिसका मास एम है, ठीक है। तो ऑब्वियसली इसका जो नीचे नीचे जो फोर्स होगा F is equal to M G होगा। परपेंडिकुलर एक फोर्स लगाएगा ये सरफेस, ये सरफेस क्योंकि सरफेस से कांटेक्ट है, ठीक है, गड्डी का हमारा ये समझो टायर्स है, इसके ऊपर एक नॉर्मल फोर्स लगेगा। कौन सा? नॉर्मल। ओके सर, कोई टेंशन नहीं है। और उसके बाद में आपके पास उस गड्डी के से सेंटर के तरफ जो ये होगा डिस्टेंस वो आर है, और यहां पे एक फोर्स लगेगा ऐसे इसके लिए, उसको कहते हैं, देखो ये फ्रिक्शनल फोर्स है, ठीक है ना, फ्रिक्शनल फोर्स है। Got it? बात समझ में आ रही है? क्योंकि मेरा हर चीज का फोर्स सेंटर के तरफ होता है तो उसका भी होगा। और ये स्टैटिक फ्रिक्शन फोर्स कब लगने वाला है, फ्रिक्शन फोर्स कब लगेगा? जब मेरी गड्डी चलेगी तब फ्रिक्शन, जैसे कि मेरा हाथ देखो आप ही हाथ चल रहा है ऊपर, फ्रिक्शन इधर लगेगा, तो मेरी गड्डी चल रही है उधर तो फ्रिक्शन लग रहा है इधर, ठीक है। इस पे थ्री डी डायग्राम नहीं है इसलिए समझना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, इसलिए बता रहा हूं। मेरी गड्डी चल रही है ऐसी तो फोर्स फ्रिक्शन फोर्स अपोज में लगता है, ओके, तो ये सेंटर की तरफ फोर्स लग रहा है क्योंकि गड्डी ऐसी जा रही है तो सेंटर की तरफ फोर्स लगेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोगों को लिखना है कि कितने फोर्स लगे हैं। Are the two forces mainly, एक डाउनवर्ड है ना, act to the centre of the earth M G, and upward force लगा वाला है इसने ये, और ये फ्रिक्शनल फोर्स है। तो चलो बात करते हैं कौन कौन से फोर्सेस है और क्या क्या लगा रहे हैं यहाँ पे। सबसे पहले N is equal to लिख सकता हूं स्टूडेंट M G, equation one. क्यों समझ में आ रहा है? ये बैलेंस फोर्स है, जितना यानी गड्डी खड़ी क्यों है भैया, दोनों फोर्स सेम है, समझे ना, रिजल्टेंट फोर्स जीरो है वहां पे, नहीं तो ये फोर्स ज्यादा रहता तो गड्डी नीचे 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 जैसे दलदल में कोई चीज जाती है वैसा होता था। अगर ये फोर्स ज्यादा रहता तो गड्डी हवा में जाती थी, लेकिन दोनों फोर्स सेम है। चलो उसके बाद में हमारे पास जो फ्रिक्शन फोर्स है, ठीक है, वो फोर्स है सेंटर की तरफ जो हो उसको ये फोर्स सकते हैं M is M R omega square, या हम लोग M V square by R भी लिख सकते हैं। कोई टेंशन है तो हम लोग ज्यादा करके ये इस्तेमाल करेंगे M V square by R, equation number two. Okay, हम लोग डिवीजन कर रहे हैं second by first, second F S divided by N, F S की value M V square by R है ना, डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय यहाँ पे एम जी। मुझे लगता है एम से एम को मार दो, ठीक है, तो बचा है F S by N is equal to V square by R G, ठीक है, ये मिल रहा है। लेकिन एक बात समझो, मेरा जैसे जैसे स्पीड बढ़ाऊंगा वैसे फ्रिक्शन फोर्स बढ़ेगा। अरे जैसे ये बढ़ाने वाला हूं वैसे फ्रिक्शन फोर्स भी बढ़ेगा, लेकिन एक लिमिट होती है, है ना। ये सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है, सेल्फ एडजस्ट करता है। तुम जैसे कि कोई चीज ये बढ़ाओ तो ये बढ़ेगा, ये बढ़ाओ तो ये बढ़ेगा, ये और बढ़ाओ, लेकिन एक लिमिट है, ठीक है। तो इसलिए इसके लिए हमने लॉज ऑफ मोशन उधर पढ़ा है कि इसके लिए म्यू एस होगा, स्टैटिक फ्रिक्शन होगा, इसका फार्मूला भैया। ओके, अगर इसके जगह पे रखता हूं mu S is equal to यहां पे v square by R G, मुझे we square निकालना है और क्या मैक्सिमम स्पीड देखनी, उसके बाद में अगर ज्यादा मैं यहां पे वेलोसिटी बढ़ाऊं तो आपका फ्रिक्शन तो बोलेगा यार मेरी जान लोगे क्या, अब बस हो गया, इसके बाद में तुम तुम्हारे खड्डे में जाओ, मुझे कोई लेना देना नहीं। अरे कोई भी चीज कब तक रोक सकते हैं, जैसे कि यहां पे इस चीज को मैंने पकड़ के रखा है, ठीक है, इसको अगर इसको खींच रहे तो उसने एक न्यूटन फोर्स लगा, मैं लगाऊंगा एक, दो लगाया तो दो लगाऊंगा, चार लगाया तो चार, बीस लगाया तो बीस, सौ लगाया तो अब सौ के ऊपर मेरे पास फोर्स नहीं है। अगर सौ के बाद आपने अगर इसकी स्पीड बढ़ा दी, कुछ कर दिया, ज्यादा फोर्स लगा, तो शायद ये टूटने के चांसेस है, ये खड्डे में उधर ही जाने के चांसेस है चार्जर। तो वैसे यहां पे भी होता है। तो इसलिए स्टूडेंट इसको मैक्सिमम स्पीड नहीं बोलेंगे हम लोग, मैक्सिमम स्पीड तक ये क्या फ्रिक्शन फोर्स लगाएगा, है ना। मेरी ये स्पीड बढ़ रही है, गड्डी की स्पीड बढ़ रही है, जुम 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 जुम, है ना, एक लिमिट तक, एक लिमिट के बाहर जाओ, देखो हमारी गड्डी है ना रोड को छोड़ के चली जाती है यार, है ना। तो ये मैक्सिमम स्पीड निकाल रहे हैं हम लोग, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होगा, है ना। तो यहां पे V max is equal to रख सकता हूं म्यू एस आर जी, मतलब आपकी इस रोड पे, हॉरिजॉन्टल रोड पे जो स्पीड होगी, एक तो यहां पे रेडियस ऑफ कर्वेचर जितना ज्यादा उतनी आपकी रोड की में जितना, मतलब चौड़ा रोड रहने दो, ऐसा बड़ा रोड, तो स्पीड ज्यादा होती है हमारे गड्ढे की। मतलब देखो बड़ा रोड रहा ना, हमारा एक्सीडेंट या रोड को छोड़ के गड्डी नहीं जाएगी, समझे ना, क्योंकि जितना ये ज्यादा उतना हमारा सेफ स्पीड होगी, मैक्सिमम स्पीड ले सकते हैं। इसलिए बड़े बड़े रोड पे हमारी गड्डी की स्पीड सौ के ऊपर भी जा सकते हैं। जैसे कि महाराष्ट्र में समृद्धि महामार्ग तैयार हो रहा है, इस पे ज्यादा स्पीड ले सकते हैं हम लोग, एक सौ अस्सी तक स्पीड जा सकते हैं, एक सौ साठ की स्पीड ले सकते हैं, बोले वहां उस रोड पे तैयार हो रहा है फिलहाल में समृद्धि महामार्ग, क्यों आर बड़ा है। उसके बाद में म्यू एस के ऊपर डिपेंड है। म्यू एस मतलब क्या, coefficients of friction between the tyre and road. तो रोड भी नहीं क्या एकदम स्मूथ नहीं बना सकते, जैसे कि ये चिकना एकदम, या फर्शी नहीं डाल सकते हमारे रोड पे, वाह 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 क्या रोड बना है, फर्शी डाल दो डाल दो, अरे फ्रिक्शन होना चाहिए ना। और रोड के यहां पे वो भी इंपॉर्टेंस है, साथ में हमारे रोड और गड्डी का टायर देखो उसको नहीं क्या खांचे होते हैं, मतलब उसको क्या बोलते हैं, ग्रिप होते, ग्रिप, जितनी ग्रिप अच्छी उतना, ये तो कांस्टेंट है। तो ये मैक्सिमम स्पीड हमारी इस हॉरिजॉन्टल रोड पे रख सकते हैं। वही निकाला, vehicle along the horizontal circular track रहा तो आपकी स्पीड इससे ज्यादा रही, मैं गारंटी नहीं लूंगा उसका एक्सीडेंट होगा, मर जाएगा बेचारा, खड्डे में जाएगा। पहले कोरोना ज्यादा है सर, मरने की बात मत करना, समझे क्या, इस बातों को ध्यान में रखना है। Okay, vehicle along the horizontal curve road track पे हम लोग कितनी मैक्सिमम स्पीड रख सकते हैं, म्यू आर जी। म्यू कौन है, coefficients of friction between tyre and road. R is the radius of curvature, road का रेडियस कितना, जितना चौड़ा रोड उतनी हमारी स्पीड मैक्सिमम हो सकती है। तो मुझे लगता है कि ये समझ में आता होगा। हम लोग अब मौत के कुएं की बात करते हैं, इसको नोट डाउन करें। नेक्स्ट बात करते हैं well of death, मौत का कुआं। हाँ सर हमने देखा है, हम यात्रा में या कोई मेले में जाते हैं या दशहरे के टाइम पे जाते हैं, वहां पे हम लोग देखते हैं कि मौत का कुआं क्या होता है सर, बहुत मजा आता है। टू व्हीलर फोर व्हीलर और ऊपर खड़े रहते हैं, हाथ भी छोड़ देते हैं और गड्डी चला सकते हैं सर।
क्या रीजन है, क्या बिहाइंड साइंस है, उसको समझने की थोड़ा सा कोशिश करता है। तो चलो पहले बात करते हैं well of death क्या होती है। तो आपको पता है मौत का कुआं एक्चुअली वो ग्लास जैसे होता है, हमारे बुक्स में थोड़ा सा ऐसे गोल निकालते हैं, ठीक है ना, समझा करो जानम, ओके सर। तो ये होगा हमारा, ओके। अब यहां पे हमारे पास जो भी मौत का कुआं दिया है, ये कंसीडर करते कि एक बंदा गड्डी लेके खड़ा है। हम लोग हर चीज को पार्टिकल मानते हैं यार, इसलिए छोटा मानते हैं। अगर वो गड्डी निकालूं, गाड़ी निकालूं तो बोर्ड कहां से मिलेगा उतना बड़ा, है ना, इसलिए हर चीज को पार्टिकल मानते हैं। तो ये पार्टिकल है जो बंदा यहाँ पे खड़ा था, जिसको गोल घूमना है मौत के कुएं में अंदर जुम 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 घूमता है, तो उसका मास होगा सर, हाँ सर, तो उसका वेट नीचे आता होगा, हाँ बिल्कुल आता है, क्यों नहीं आएगा, एम जी। अच्छा, इसके ऊपर कोई भी सरफेस के ऊपर हाथ रख दो, कांटेक्ट है तो नॉर्मल फोर्स लगता है। तो ये जो बंदा है ना, ये गोल घूम रहा है, ऐसे कंसिडर करेगा ना पड़ेगा, ये गोल, इसका सर्कल ये गोल घूमने का, ठीक है। तो इसके ऊपर एक नॉर्मल फोर्स लगेगा, ये नॉर्मल फोर्स, और यही नॉर्मल फोर्स लग रहा है तो किसके तरफ है, सेंटर की तरफ है, इसलिए centripetal force भी लग रहा है। गॉट it, समझ में आ रहा है सर। अब मुझे बताओ सर, यहां पे ये फोर्स लगने से ये गिरना चाहिए था ना, नहीं गिर रहा है, कौन बचा रहा है इसको, कौन संभाल रहा है? तो एक ऊपर फोर्स लगता है अपोजिट, मतलब वो नीचे जाना, कोई भी चीज जाती है ना ऐसी, तो अपोजिट फोर्स लगता है, और इसी फोर्स का नाम दिया है स्टूडेंट हमने एफ एस, स्टैटिक फ्रिक्शन बोला है। रोकने के लिए कोशिश करता है, हर चीज को रोकने की कोशिश। मैं भी आगे बढ़ रहा हूं ना ऐसे ऐसे, तो मुझे स्टैटिक फ्रिक्शन रोक रहा है, समझे ना। अभी भी मेरा कोई चीज है, यहां पे हाथ अटक गया, क्यों? स्टैटिक फ्रिक्शन ने रोक दिया है उसको। तो यहां पे भी यह स्टैटिक फ्रिक्शन कितना होना चाहिए, इसके ऊपर भी बात करेंगे, ठीक है, बात करने वाले। ये बात समझ में आ गई। मौत का कुआं है, मौत के कुएं में हम लोग ऐसे गोल घूम रहे, तो गोल घूमते हुए क्यों हम लोग ऐसे, पहले मास है तो ये वेट नीचे खींचता होगा, तो हम नीचे क्यों नहीं गिर रहे? तो बचाने वाली एक फोर्स होती है, उसको स्टैटिक फ्रिक्शन कहा जाता है, वो बचा रहा है। इसी पार्टिकल के ऊपर ये वाल्व को चिपका है कोई भी, जैसे कि मैंने हाथ रख दिया, उसने ये अंदर क्यों नहीं जा रहा हाथ मेरा, इस बोर्ड के अंदर हाथ जाना चाहिए ना, मैंने फोर्स लगाई, लेकिन ये भी मेरे ऊपर फोर्स लगा रहा है। कौन सा? नॉर्मल फोर्स। नहीं तो मेरा हाथ अंदर, जैसे कि आप लोग है ना ऐसे शक्कर है, शक्कर का जो भी पानी बनाता है तो, या ये बोलो इससे अच्छा आ, हनी भी, उसके अंदर हाथ डालो, कैसे अंदर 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 जाता है, क्योंकि कोई फोर्स नहीं लगता है, है ना, नॉर्मल फोर्स यहां पे लग रहा है, सॉलिड में ज्यादा लगता है, तो ये फोर्स यहां पे अंदर, और इसके कारण ही मैं गोल घूम पा रहा हूं। चलो बात करते हैं कैसे कैसे। सबसे पहले यहां पे जो नॉर्मल फोर्स है यहां पे टुवर्ड the centre है, समझो एम आर ओमेगा स्क्वायर लिख सकता हूं, ठीक है, या M V square by R, ठीक है, यहां पे फार्मूला लगा सकता हूं। सेम यहां पे एफ एस जो फोर्स है वो है एम जी, ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू बोलो इसको। लेकिन एफ एस क्या है, तो एफ एस है स्टैटिक फ्रिक्शन, वो less than or equal to mu S into N होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि म्यू एस का फार्मूला मैंने बहुत बार बोल चुका, एफ एस बाय एन, सही है ना, इसके पहले मतलब इलेवेंथ में बताया था। तो ये स्टैटिक फ्रिक्शन, जो कोएफिशिएंट्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, ये जो है, ये स्टैटिक फोर्स जो है हमारा, इससे कैसे होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए, ये ज्यादा होना चाहिए तो ही ये पॉसिबल होगा, नहीं तो नहीं होगा भैया, ठीक है ना। अगर इसके इक्वल या उससे ज्यादा रहा तो मैं बचा पाऊंगा, नहीं तो मैं तो नीचे गिर जाऊंगा, जुम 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 जुम। ये जो फोर्स है, ये जो है, ये ज्यादा रहा तो ही मैं इसको बचा पाऊंगा, नहीं तो ये तो नीचे गिर जाएगी चीज। अच्छी बात है सर, एक काम करते हैं सर, एक काम करते हैं, म्यू एस की और इनकी इक्वेशन थ्री बोलो, थ्री में इक्वेशन इन दोनों की वैल्यू पुटअप करते हैं। चलो म्यू एस क्या है, एम जी है sir, is less than or equal to mu S, N की वैल्यू क्या है, मुझे वेलोसिटी, इसलिए we square by are डाल सकता हूं। मुझे लगता है एम से एम को मार दो, ठीक है, बचा है g is less than or equal to mu S V square by R है। अगर मैं यहां पे आर जी ये इधर लाया तो डिवाइड होगा म्यू एस we square, कैसे we square, ये फार्मूला डाल सकता हूं, कोई टेंशन है। मतलब क्या है, मतलब ये जो है R G by mu S is less than and equal to velocity होना चाहिए। मतलब ये है कि v minimum, कम से कम वो स्पीड इतनी होना चाहिए, ऐसा मतलब है इसका। इसका मतलब बताता हूं, टेंशन मत लेना, धीमे धीमे हर चीज समझ में आती है। मतलब यह है कि यहां पे जो स्पीड है कम से कम इतनी स्पीड होना चाहिए, इससे अगर कम स्पीड रही तो मैं गिर सकता हूं, मैं नीचे जा सकता हूं। मतलब वो जो गोल घूमते हैं ना ये लोग, वो स्पीड को एक मेंटेन करते, कम से कम इतनी स्पीड रहना चाहिए तो ही घूमेगा, नहीं तो आप बोलेंगे यहां पे सर मिनिमम टू मिनिमम बीस मीटर प्रति सेकंड ये स्पीड होना चाहिए, और मैंने पांच मीटर प्रति सेकंड अगर स्पीड कर दूं तो मैं नीचे डायरेक्टली गिर जाऊं, गड्ढे से गिर जाता हूं, समझे मतलब। तो ये स्पीड कम करने का तरीका क्या हो सकता है, मिनिमम टू मिनिमम। तो इसको बढ़ा दो, वीएस को बढ़ा दो, मतलब गड्डी के जो टायर है ना, उस टायर जो है, टायर रफ सरफेस होना चाहिए। जितना रफ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जितना मतलब ज्यादा ग्रिप्स होंगे उतनी मिनिमम स्पीड हो कर सकते हैं। या रेडियस ऑफ कर्वेचर बढ़ा दो, मतलब ये जो इतना था इतना करा दो आप, ये गोल जो राउंड होता है एक्चुअल में है ना, अपन जब देखते हैं ना तो ये ऐसा ग्लास जैसा लगता है सरफेस, है ना। ये एक्चुअली मैंने निकाला है, लेकिन एक ग्लास जैसा, ग्लास होता है ना, ऐसे ऐसे ग्लास होते हैं, ऐसे होना चाहिए, क्योंकि इससे भी थोड़ा सा सपोर्ट मिलता फोर्स। ये जो है यहाँ पे ये ऐसे मतलब रिजॉल्व होते हैं, और रिजॉल्व होने से कुछ पार्ट इसके ऊपर भी आता है, मतलब ऐसे होना चाहिए ऐसा, और भी थोड़ा सपोर्ट मिलता है। हमारे इधर ऐसे ऐसे नहीं होते, मौत का कुआं ऐसा कभी होता ही नहीं हमारे इधर, ठीक है, क्योंकि हमारे गड्डी का टायर का रेडियस ऑफ कर्वेचर जो भी होगा मौत के कुएं का, इसका इफेक्ट करता है। तो आपको देखो, पहले मैंने हॉरिजॉन्टल पे मैक्सिमम स्पीड निकाली थी स्टूडेंट, और वो थी mu R G, mu S R G, ये थी, ये मैक्सिमम स्पीड है हॉरिजॉन्टल रोड पे। और ये मौत के कुएं में मिनिमम कम से कम कितनी स्पीड रख सकते हैं। देखो यहां पे मैक्सिमम स्पीड क्यों बोला है हॉरिजॉन्टल रोड पे, अगर इससे ज्यादा स्पीड कर दी तो आप खड्डे में जा सकते हैं, ज्यादा स्पीड की तो, कम स्पीड की तो खड्डे में नहीं जाते। भले आप लोग एक किस एक मीटर पर सेकंड रहने दो तो भी मेरी गड्डी चलेगी हॉरिजॉन्टल रोड पे, दो मीटर रहने दो चार, लेकिन इसकी स्पीड है मैक्सिमम सौ मीटर प्रति सेकंड, और आपने एक सौ बीस कर दी तो मेरी गड्डी रोड के नीचे चलने के चांसेस होते हैं। ये होता है हॉरिजॉन्टल सर्कुलर ट्रैक पे। लेकिन यहां पे मौत के कुएं में कम से कम स्पीड रहनी चाहिए कितनी, उसके ऊपर डिपेंड है। बहुत कम रही तो मैं नीचे गिर सकता हूं। बात समझे क्या? ये फर्क है, ये हॉरिजॉन्टल के लिए है और ये मौत का कुआं है। यहां पे मैक्सिमम स्पीड देखते हैं, यहां पे मिनिमम ही क्यों देखना है, क्योंकि यहां पे कम स्पीड रही तो मैं नीचे गिरने के चांसेस हो सकते हैं, इससे स्पीड कम नहीं रख सकता है। बात को समझो, यहां पे बीस की चाहिए कम से कम स्पीड, और अपने पांच रखी तो गिर सकते, ज्यादा रही तो घूम सकते, जुम जुम जुम, और भी बीस की चालीस करो, पचास करो, सौ करो, चलेगा। हाँ ऐसा नहीं सर दो सौ, एक लिमिट होती है हर चीज की, है ना, हर चीज की लिमिट होती है भाई, ऐसा नहीं, नहीं तो बोलेंगे सर मैं सौ की कर देता हूं यहां पे स्पीड, नौ सौ है दो सौ की करूंगा, नो ऐसे नहीं चलेगा, एक लिमिट होगी। लेकिन यहां पे स्पीड ज्यादा होने से फर्क नहीं पड़ता है, यहां पे कम होने से फर्क पड़ता है, कम होने से मैं गिर सकता हूं, और यहां पे मैक्सिमम स्पीड होने से मैं रोड के बाहर जा सकता हूं। ये दोनों में डिफरेंस है, ये समझ में आना चाहिए। गॉट it, समझ में आ रहा है? चलो आगे बढ़ना है, चलो खटाक से इसको फार्मूले का नोट डाउन करें, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट न्यूमेरिकल देखते हैं जो आपकी बुक्स में दिया है directly. Question number example number दो है। Motorcyclist is to undertake horizontal circle. Horizontal circle में इनसाइड the cylindrical wall है ऑफ वेल, इनर रेडियस, मतलब आंसर में मुझे पहले रेडियस लिखना है चार metre. Coefficients of static friction between the tyre and the wall is, मतलब ये दिए वाला है zero point four. Calculate the minimum speed निकालनी है, मतलब मिनिमम स्पीड कितनी होगी एक सवाल है, और एक है मिनिमम फ्रीक्वेंसी कितनी, ये दो सवाल है। अभी अभी हमने v minimum का फार्मूला रखा था root of R G by mu. Maximum का क्या है म्यू आर जी, ठीक है ना, ये बात समझ में आना। V minimum निकालेंगे हम लोग, आर है मेरे पास चार, जी की वैल्यू उन्होंने बोला है कि टेन रख दो, जी की वैल्यू मिनिमम टेन रखनी है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो म्यू एस की वैल्यू क्या है हमारे पास जीरो पॉइंट फोर। तो ये तो सिंपल है यार कैलकुलेशन। We minimum करेंगे, ये इसके दस गुना ज्यादा है, समझे ना, और इसका मतलब दो बार दस मतलब दस मीटर प्रति सेकंड, मतलब यहां पे कम से कम आपको स्पीड रखना पड़ेगी दस, इससे कम नहीं रखवा सकते, इसके कम रखोगे तो गिरे जाओगे। उसके बाद में एन मिनिमम निकालना है, मेरे ख्याल से V minimum by twice pi r होगा, है ना, सही है ना, आता है ना फार्मूला, क्या ये बताने की जरूरत है, फार्मूले आना चाहिए, कहां से फार्मूले आते हैं, ठीक है ना। तो एन मिनिमम, चलो बात करते हैं, we minimum मिला है मुझे दस, ये टू, ये थ्री पॉइंट वन फोर। एक काम करता हूं ना, फटाक से सिक्स पॉइंट टू एट हमेशा डालना, जहां पे टू पाई की value six point two eight करना, क्योंकि two into three point one four की वैल्यू ये होती है, शायद समझोगे आप क्यों लिखा। मल्टीप्लाई are, are की वैल्यू क्या है चार, तो कर लो यहाँ पे एन मिनिमम, यहाँ पे दस और यहाँ पे चार से गुना करोगे तो मुझे लगता है यहाँ पे थर्टी टू, सही है, थर्टी टू ना, थ्री, ये एट, इलेवन, वन क्या रे पच्चीस। तो यहाँ पे आप लोगों को देखना पड़ता है log of ten and log of पच्चीस पॉइंट बारह, है ना। तो यहाँ पे वन पॉइंट समझ में आता है, वन पॉइंट क्यों करते तो कैरेक्टरिस्टिक्स मेंटिसा दरासा नहीं आता है आपको, तो लॉग टेबल की सीरीज देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे हाथ में लॉग है, बता रहा हूं आप लोगों को कहां देखना है लॉग। अब दस का जीरो में देखना, देखो लॉग टेबल निकालना है, लॉगरिथम्स लिखा रहता है। दस का जीरो में देखो, पहली लाइन दस ग्यारह बारह तेरह चौदह लॉग टेबल है, उसमें आपको जीरो के लाइन में जीरो जीरो है, जीरो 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 चार जीरो। बाद में पच्चीस का देखना है एक में, देखो पच्चीस का एक में, पच्चीस का एक में है थ्री नाइन नाइन सेवन और दो में मेन डिफरेंस है तीन, तो यहाँ पे मुझे लगता है चार हजार होंगे, है ना। देखो यहाँ पे थ्री नाइन नाइन सेवन है, थ्री ऐड करोगे तो आपको ये चार हजार मिलेंगे। तो आपको करना है सब्ट्रैक्शन, क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है यहाँ पे। तो ऑब्वियसली जीरो से जीरो गया, जीरो से जीरो गया, जीरो से जीरो, यहाँ पे हो गए दस, दस में से चार गए तो छह रहेंगे। यहां से यहां गया तो यहां जीरो हो गया बच्चों, जीरो में से वन नहीं जाता लेकिन बार वन हो सकता है। आप देखना है इसका एंटी लॉग, तो एंटी लॉग देखना पड़ता है सिक्स जीरो का, पॉइंट के बाद के दो डिजिट तीसरे और चौथे में देखना पड़ता है। तो एंटी लॉग पॉइंट के बाद के नंबर है, पॉइंट के बाद सिक्सटी देखना है आपको, जीरो में three nine eight four eight one sorry, और जीरो में मेन डिफरेंस तो नहीं है, तो एन मिनिमम, चलो ये मिल रहा है मुझे कितना, साठ का जीरो में थ्री नाइन एट वन, यहां पे पॉइंट है, एक छोड़ के पॉइंट, एंटीलॉग देखने के बाद एक छोड़ने के बाद पॉइंट होता है, चार डिजिट होते हैं तो एक छोड़ के देना है। तो टेन रेस टू जो पॉइंट के पहले होते, बार रहा तो माइनस वन, अगर बार नहीं रहता पॉइंट टू ऐसा रहता तो क्या करते थे आप लोग, three point nine eight one ten raise to two लिखते थे, समझे। पॉइंट के पहले जो भी नंबर होगा वो मल्टीप्लाई करके टेन रेस टू लिखना है। एक से शिफ्ट करना है तो एन मिनिमम ये जीरो पॉइंट एक शिफ्ट करना है इधर, देखो एक्स एक्सिस पता है ना, माइनस इधर होते ना, माइनस वन माइनस टू, तो इधर शिफ्ट करेंगे तो यहाँ पे एक से करना था, ओनली वन से, ठीक है, ये मुझे मिल रहा है। लेकिन आपके बुक्स में n minimum approximately zero point four revolution लिखा है, तो करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, क्योंकि इसको कन्वर्ट करते हो है ना, राउंड अप करते हो तो जीरो पॉइंट फोर लिख सकते हो। बात समझ में आ रही है? तो ये बेसिक नॉलेज पता होना चाहिए। तीन मार्क के लिए न्यूमेरिकल होता है, फार्मूला लिखो आधा मार्क, वैल्यू पुट की आधा, है ना, आंसर विथ प्रॉपर यूनिट आधा, डेढ़ मार्क हो गया। यहां पे भी आधा मार्क, वैल्यू पुट की आधा, आंसर विथ प्रॉपर यूनिट आधा, तीन मार्क के लिए ये न्यूमेरिकल एचएससी बोर्ड में आने के चांसेस होते हैं। अब रही बात, कुछ फार्मूले को थोड़ा सा यहां पे घुमा फिरा के आना चाहिए, मतलब ये फार्मूला कहां से आ गया, तो हम लोगों ने तो formula v is equal to r omega देखा था, याद होगा आपको, देखा था ना, relation between linear velocity angular velocity. तो v is equal to r twice pi n लिख सकता हूं क्या नहीं?
तो n is equal to मुझे बताओ v, ये इधर है तो ट्वाइस पाई are, ये फार्मूला कहां से आ गया? तो ये फार्मूला पता होना चाहिए। बच्चे कंफ्यूज होते कि सर ने मुझे ये फार्मूला पढ़ाया नहीं है, सर ने फार्मूला कहां से सोर्स ऑफ मतलब फार्मूलेज होते हैं। तो ये बेसिक नॉलेज होना चाहिए, relation between linear velocity and angular velocity, relation between omega का और फ्रीक्वेंसी का रिलेशन ये है। तो उसको पुटअप किया मैंने और डाल दिया, तो ये फ्रीक्वेंसी का फार्मूला मिला। तो इस तरीके से आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट निकालो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए बता रहा हूं स्टूडेंट। तो इस तरीके से थोड़ा सा दिमाग लगाना बहुत जरूरी है, बच्चे दिमाग नहीं लगाते और दिमाग नहीं लगाओगे तो काम नहीं बनेगा। फिजिक्स है, फिजिक्स में हर लेक्चर अटेम्प्ट करो और न्यू बच्चों को भेजो, जितना शेयर हो सके उतना करो, क्योंकि बच्चों आपके कारण मैं दो हज़ार बाईस के लिए, सॉरी यहां पे दो हज़ार बाईस के लिए मैं काम कर रहा हूं, वो आपके लिए है, ठीक है। न्यू बच्चे के लिए मैं जानबूझकर, मुझे कॉल्स आ रहे थे इसलिए मैं बना रहा हूं, तो मुझे सपोर्ट भी उतना ही होना चाहिए, जितना आप लोगों ने बोला है उतना सपोर्ट होना जरूरी है। तो चलो बच्चों, शेयर करना है, लाइक करना है, नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। चलो thank you and best of for your study and your future plan.